नमस्कार साथियों, यदि आप सब शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सबके लिए बहुत बड़ी अपडेट है। शिक्षा मंत्री और शिक्षा विभाग की तरफ से बड़ी खुशखबरी है और आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। विस्तार से जानते हैं, उससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आपको बता दें, मान्यता प्राप्त संस्थानों से नर्सरी टीचर ट्रेनिंग यानी कि NTT करने वाले ही होंगे शिक्षक भर्तियों में शामिल। जी हां साथियों, आपको बता दें, national council for teacher education यानी कि NCTE से मान्यता प्राप्त संस्थानों से टीचर ट्रेनिंग NTT करने वाले ही प्री प्राइमरी शिक्षक भर्तियों में शामिल होंगे। आपको बता दें, दिल्ली से लौटे शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने गुरुवार को सचिवालय में पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि मान्यता प्राप्त NTT करने वाले संस्थानों की छंटनी के शिक्षा विभाग को निर्देश दिए हैं। ये ब्यौरा मिलने के बाद मंत्रालय के साथ दोबारा चर्चा की जाएगी। जी हां, आपको बता दें, शिक्षा मंत्री ने कहा कि एक साल की नर्सरी टीचर ट्रेनिंग NTT करने वालों को छह माह का ब्रिज कोर्स करवाया जाएगा। केंद्र सरकार ने इसके लिए सैद्धांतिक मंजूरी दी है। NCTE के निर्देश हैं कि दो वर्ष की ट्रेनिंग करने वालों को ही भर्ती में शामिल किया जा सकता है। वर्ष 2014 में NCTE ने ये नियम तैयार किया था। इससे पहले हिमाचल प्रदेश के हजारों लोगों ने बाहरी राज्यों में जाकर एक वर्ष की नर्सरी टीचर ट्रेनिंग की है। ऐसे में नई दिल्ली में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी से मुलाकात कर ये मामला उठाया गया है। केंद्र से मांग की है कि वर्ष 2014 से पहले ट्रेनिंग करने वाले को भर्ती में प्राथमिकता दी जाए, इसके बाद वालों को छह माह का ब्रिज कोर्स करने की मंजूरी दी जाए। उन्होंने कहा कि प्री प्राइमरी शिक्षकों के मानदेय यानी कि वेतन के लिए केंद्र सरकार से हर वर्ष हर वर्ष मिलने वाले करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं। भविष्य में ऐसा ना हो, इसके लिए सरकार गंभीरता से इस भर्ती को शुरू करने के लिए प्रयास कर रही है। ब्रिज कोर्स कब और कैसे होगा, इस पर भी अभी मंथन किया जा रहा है। कहा यह भी जा रहा है कि जेबीटी भर्ती मामले को लेकर चर्चा की जा रही है। बीएड डिग्री धारकों को भी भर्ती में शामिल करने या ना करने को लेकर कानूनी पक्ष भी देखे जा रहे हैं। प्रदेश के स्कूलों में जल्द रिक्त पदों को भर्ती एवं पद उन्नति नियमों के तहत भरा जाएगा। सौ से अधिक स्कूलों के लिए वोकेशनल कोर्स जुलाई के बाद शुरू किए जाएंगे। जी हां साथियों, NTT, DElEd, BEd education course करने वाले सभी शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है हिमाचल प्रदेश से। जी हां साथियों, इस वीडियो को लाइक कीजिए, पल पल हम आपको अपडेट करते रहेंगे इस चैनल के माध्यम से। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।